प्रदेश कांग्रेस उपाध्यक्ष एवं कुल्लू सदर विधायक सुंदर सिंह ठाकुर ने प्रदेश भाजपा पर तीखे हमले बोले। उन्होंने कहा कि एक तरफ प्रदेश कोरोना के खिलाफ जंग लड़ रहा है, वहीं दूसरी तरफ प्रदेश सरकार में घोटालेबाजी चल रही है। साथ ही उन्होंने कहा कि भाजपा में गुटबाजी की अंतरकलह बाहर निकलकर आ रही है। उन्होंने कहा कि एक तरफ जयराम ठाकुर और प्रेम कुमार धूमल व शांता कुमार के बीच कुछ भी सही नहीं है, वहीं दूसरी तरफ शिमला में विधायक दल की बैठक में ज्वालामुखी के विधायक रमेश धवाला का गुब्बार फूटा। उन्होंने कहा कि गुटों में बंटी भाजपा लोगों का विश्वास खो चुकी है। सुंदर सिंह ठाकुर ने कहा कि जिसके घर में समस्या हो वो दूसरों के घर की व्यथा क्या सुनेंगे।
ये बात जग जाहिर है कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर जो खिचड़ी पक रही है और खिचड़ी तो इनके अंदर पकती रही है, हमेशा पकती रही है और भारतीय जनता पार्टी हिमाचल प्रदेश में तीन ध्रुवों में बंटी हुई है। बेशक वो जयराम जी का हो या अपने धूमल जी का हो, शांता जी हो, बीच बीच में कुछ और भी उभर के आ रहे हैं। नड्डा जी तो चलिए राष्ट्रीय स्तर पे हैं, वो सभी को बात पता नहीं कितनी उनकी बात मानते हैं, लेकिन एक राष्ट्रीय स्तर का जब अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी का हिमाचल से हो और हिमाचल में ऐसी चिंगारी सुलगना इस बात को दर्शाती है कि भारतीय जनता पार्टी में सब कुछ सही नहीं है। और ख़ास तौर पे जो धवाला जी ने, हम तो ये बात कहते आ रहे थे, हम तो कह रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर सब कुछ सही नहीं है। बिंदल के इस्तीफे को लेकर हम कह रहे थे, बिंदल से इस्तीफा लिया गया, बिंदल को इस्तीफा नहीं देना था। बिंदल जी पहले दिन कार्यकारिणी बनाते हैं, भारतीय जनता पार्टी की जंबो कार्यकारिणी बनाते हैं, बड़ा समन्वय बिठाकर, और अगले दिन उनको इस्तीफा देना पड़ता है। धवाला जी चुने हुए विधायक है और चुने हुए विधायक के साथ धवाला जी का एक पृष्ठभूमि रही है। मैं आपको स्मरण करवाना चाहता हूँ, वो जो 98 में जब धूमल जी मुख्यमंत्री बने थे तो उस वक्त कांग्रेस और बीजेपी की बराबर बराबर सीटें थी। सत्ता का जो संतुलन हविका के हाथ में था, लेकिन उस वक्त धवाला जी इंडिपेंडेंट जीते थे। धवाला जी ने कई, ठीक कहते हो कि उनके कपड़े भी फटे, वर्करों ने उनके कपड़े फाड़े। कुछ वर्कर चाहते थे कि वो कांग्रेस का समर्थन करें क्योंकि वो इंडिपेंडेंट जीते थे, तब वो भारतीय जनता पार्टी से नहीं जीते थे, लेकिन उस वक्त में उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़ा होकर अपना जो है भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाई थी। और खास तौर पे ऐसे वरिष्ठ व्यक्ति है, उनके साथ जो अनदेखी हो रही है, उनके जो दिल का गुबार है, सच में हमें उन पे आ, मैं समझता हूँ कि लाचार से बेचारे लग रहे हैं, लेकिन इतना ज़रूर है जो चुना हुआ विधायक है उसे उसकी अनदेखी नहीं होनी चाहिए। आज हम जो कांगड़ा को देख रहे हैं, जो अनदेखी कांगड़ा में हुई है, मैं पिछले वक्त में देख रहा था कि कांगड़ा से अनेकों मंत्री थे, अनेकों चेयरमैन थे, और कांगड़ा को जो दूसरी राजधानी का जो दर्जा, आधिकारिक दर्जा दिया वो माननीय वीरभद्र सिंह जी ने दिया, और कई जो अहम पद कांगड़ा को दिए जाते थे, लेकिन इस बारी कांगड़ा की अनदेखी हुई है।
सिटी चैनल के लिए कुल्लू से Dalip Thakur की रिपोर्ट।